जबलपूर में हनुमान जन्म सवफर बजरंग बली को उनके भक्तों ने एक टन से भी अधिक वजनी लड़्डू का महा भूग लगाया इस महा भूग के महा लड़्डू को देखने दूर दूर से लोग आये जबलपूर के गलवा चौक के पास इस्थित पंच मठा हनुमान मंदिर में पिछले दो साल से हनुमान भक्त बजरंग बली को बड़े आकार के लड़्डू का भोग लगा रहे हैं इस बार भी महा भोग के लिए एक टंद से ज्यादा वजन वाले महा लड़्डू को बनाने के लिए तकरिवन बारा कारीगरों का सहयोग लिया गया और पंधरा दिन में इतना विशाल लड़्डू बन कर त्यार हो पाया हनमान भक्तों ने इस विशाल लड़्डू से बजरंग बली को महा भोग लगाया बूंदी से बने इतने विशाल महा लड़्डू को बनाने के लिए नाकपुर से कारीगरों को बुलाए गया था इस लड़ू को बनाने के लिए 350 किलो चने की डाल, 500 किलो शक्कर, 15 किलो ड्राइफूट और 35 टीन टेल और शुद्ध घी और तक्रीबन 30 गैस के सलेंडरों का इस्तमाल किया गया है कोई ऐसी चीज अरपित करें जो भगवान की पसंद की हो तो बच्चे का बड़े जब होता है तो एक परिवार उसका बड़े मनाता है लेकिन जब हनुआन जी का बड़े है तो पूरा देश उसका बड़े मना रहा है तो हम चाहरे हैं कि भगवान को जो लड़ू पसंद है वो हम लड़ू उनको उस रूप में दें भव्य रूप में एक महा प्रशादन के रूप में कि भगवान का वो बड़े सब लोग याद करें और भगवान भी खुश हो जाएं तो उनका जो यह हमने एक टन का लड़ू बनाया हुआ है इसमें हमें बहुत सी सामगरी लगी हुई है शुद्ध घी लगा हुआ है ड्राइफ रूट लगा है बेसन लगा है 500 किलो करीफ शक्कर लगे और महिला समीती और अनुमान समीती के जितने भी जादत से हैं सभी ने मिलके बहुत ही अच्छे उससाह से यह ब जो आपके लिए दरूरी है हर आम और खास से चुड़े मसले हर मसले का सटीक विश्लेश हम करते हैं सत्य का अनुवेशां दखल नियूज आपके हद में आप देख रहे हैं दखल नियूज